Dear nursing students, आज हमारा जो टॉपिक है वो है coordination and involvement of community various government. Means disaster के मैनेजमेंट के लिए और disaster को प्रिवेंट करने के लिए जो गवर्नमेंटल और नॉन गवर्नमेंटल अथॉरिटीज़, बॉडीज़ और जो एजेंसीज होती है उनका आपस में क्या कोऑर्डिनेशन होता है, किस तरह से वो एक दूसरे को कोऑर्डिनेट करके अपना रोल प्ले करते हैं और disaster को प्रिवेंट करते हैं। तो ये जो टॉपिक है ये आपके disaster nursing वाला जो यूनिट है उसमें से लिया गया है और इसके अंदर आप वो चीज़ें जानोगे जो कि आज इस, इस जनरेशन में, इस टाइम पर, इस ड्यूरेशन में आप प्रैक्टिकली भी इन चीज़ों को देख रहे हो। जैसे कि बहुत सारी गवर्नमेंटल बॉडीज़ होती हैं, बहुत सारी नॉन गवर्नमेंटल होती हैं, एनजीओज होते हैं, एजेंसीज होती हैं, ये सब मिलकर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, राइट। इस तरह से ये सब नेशनल, इंटरनेशनल, ये सारे जो भी अथॉरिटीज़ हैं, बॉडीज़ हैं, पावर है जो भी, ये सब आपस में मिलकर किस तरह से कोऑर्डिनेशन करते हैं और कोविड नाइन्टीन को, ये कोविड नाइन्टीन को क्या कर रहे हैं, प्रिवेंट कर रहे हैं, या disaster जैसी और अदर जो भी कंडीशंस हैं उनसे रिलीफ करने में हेल्प करते हैं, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो इसमें सबसे पहले हम फर्स्ट लेते हैं community and local governments, right. First हमारा जो रहता है वो रहता है कम्युनिटी एंड लोकल गवर्नमेंट्स। तो <clears throat> International Association, Red Cross Society, United Nation और वर्ल्ड बैंक, इस तरह से ये सारी जो एजेंसीज हैं उनके बारे में है। तो फर्स्ट हम लेंगे जो हमारा रहता है वो रहता है कम्युनिटी। फर्स्ट बॉडी हम पढ़ेंगे कम्युनिटी के बारे में और कम्युनिटी एंड लोकल गवर्नमेंट के बारे में समझेंगे। Community, community and local government, local government, community और लोकल गवर्नमेंट का disaster मैनेजमेंट में किस तरह से रोल रहता है। सो, यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताऊँ कि यहाँ पर जो है गवर्नमेंट अपने जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो फुलफिल करती है, पूरा करती है, और उसके टूवर्ड्स, उसके बिहाफ में वहाँ के पब्लिक जो है उस कम्युनिटी की भी अपनी कुछ जिम्मेदारियाँ बनती है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है, उनको वो शेयर करती है, क्लियर करती है। फॉर एग्जांपल, अभी कोविड नाइन्टीन का मैटर चल रहा है, राइट। ये एक तरह से disaster ही है और लोकल लेवल पर आप देखते होंगे कि यहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी है, राइट, हैंड वॉशिंग रखना है, मास्किंग रखना है, राइट, और जो भी ल्यूकवार्म वाटर का डेली कंजम्पशन करना है, और हेल्थ अवेयरनेस रखनी है, प्रिवेंशन रखना है, यदि सिम्टम्स दिखते हैं तो इन्फॉर्म करना है। ये सारी चीज़ें हैं जो लोकल जो सिविलियंस हैं, इंडियंस हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है। लेकिन उनसे रिलेटेड जो पॉलिसीज़ हैं, जो प्लान बनाना है, जो सर्विसेज अवेलेबल करवाना है, वो सब गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है। तो कम्युनिटी और लोकल वहाँ की जो गवर्नमेंट है, जैसे कि आप पर्टिकुलर किसी एक ग्रामीण इलाके में रहते हैं तो उस इलाके में जो सब सेंटर हैं, प्राइमरी स्वास्थ्य केंद्र है, राइट, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र है, मेरा मेरा मतलब ये कहने का है कि सब सेंटर हो गए, पीएचसी हो गए, सीएचसी हो गए, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हो गए, जो पर्टिकुलर आपके पेरिफेरल एरिया में, आपके कम्युनिटी एरिया में वहाँ की जो गवर्नमेंट है वो इसके अंदर कोऑर्डिनेट करती है कम्युनिटी पीपल के साथ, और कम्युनिटी पीपल जो है वो disaster से फाइट करने के लिए यहाँ पे ट्रेंड होते हैं और अपना नॉलेज लेते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको first point community and local governments में कुछ लाइंस लिखवाना चाहूँगा, राइट। तो ये रही आपकी वो line first, community and local government. तो यही आपके नोट्स हैं, राइट, बहुत सिंपल तरीके से लिखा है जिसको मैं रीड आउट करके और मीनिंग समझा दे रहा हूँ, और ये आपके नोट्स हैं। Community and local government share the responsibilities for the clearing the rubble, maintain law, law को मेंटेन करना है, and order, law and order को मेंटेन करना, determining the safety of housing, घरों की सुरक्षा के बारे में डिटरमाइन करना कि वो सुरक्षित है या नहीं है, फॉर the displaced, right. इसके बाद रिपेयरिंग द ब्रिजेज, जो ब्रिज वगैरह टूट गए हैं उनको रिपेयरिंग करना। ये कुछ एग्जाम्पल बताएँ, ये disaster, ये कोविड नाइन्टीन के रिलेटेड ही नहीं है, ये ऑल ओवर के रिलेटेड है, राइट। किसी भी तरह का यदि disaster है तो लोगों के घर सुरक्षित हैं या नहीं है, जो डिस्प्लेस्ड हो गए हैं उन लोगों के लिए सेफ्टी है या नहीं है, ब्रिज जो बनते हैं वो रिपेयर्ड करने हैं, रिस्टोरिंग द ट्रांसपोर्टेशंस, जो ट्रांसपोर्टेशंस यातायात के जो भी साधन हैं जैसे रोड हो गया, ब्रिज हो गए, राइट, जो पब्लिक जो व्हीकल्स वगैरह जो हो गए गवर्नमेंटल, उनके मेंटेनेंस का ये सारा चीज़ डिटरमाइन करना कम्युनिटी और वहाँ के लोकल गवर्नमेंट का रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। मेंटेन the sanitations, sanitations को मेंटेन करना है, शौचालय, घर घर में शौचालय, अदरवाइज मलेरिया, डेंगू और टाइफाइड जैसी बीमारियाँ स्प्रेड हो सकती है। Providing the safe and drinking water, safe और ड्रिंकिंग वाटर यहाँ पे प्रोवाइड कराना है, राइट, ये गवर्नमेंट का रोल यहाँ पे रहता है और लोकल कम्युनिटी जो है वो ये प्ले करती है। Drinking water particularly for the woman and child, और स्पेशली वुमन और चाइल्ड के लिए ड्रिंकिंग वाटर अवेलेबल कराना, ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ किसकी रहती है, कम्युनिटी की रहती है। और ये किसके अगेंस्ट रहती है, disaster से बचने के लिए disaster के अगेंस्ट में, राइट। सेकंड जो बॉडी रहती है वो है रेड क्रॉस सोसाइटी। अब रेड क्रॉस सोसाइटी वो एक तरह से सोसाइटी है जिसका नाम रेड क्रॉस है, और मेनली ये क्या करती है, वो, वो ह्यूमंस जो फूड और वो ह्यूमंस जो कि फूड और क्लोथिंग और मेडिसिन और ऑक्यूपेशनल प्रॉब्लम से सफरिंग कर रहे हैं, विक्टिम हैं, ग्रसित लोग हैं, उनके लिए हेल्प करती है। मीन्स फूड प्रोवाइड कराना, क्लोथिंग करवाना, मेडिसिन्स देना या ऑक्यूपेशनल रिहेबिलिटेशन देना, उन तरह के विक्टिम्स के लिए काम करती है। ये एक तरह से सिविलियन डिफेंस है, ये आम नागरिकों के लिए, भारत के नागरिकों के लिए ये एक तरह से डिफेंस का काम करती है। Department has worked out and arrange agreement with the Red Cross Society. यहाँ पे जो डिफेंस डिपार्टमेंट रहता है वो रेड क्रॉस सोसाइटी के साथ एग्रीमेंट करता है कि हमें इतने समय तक काम करना, उसका ये टेंडर है, हमारी ये ये प्लानिंग्स है, राइट, ये सारा एग्रीमेंट इनके बीच में रहता है। और इसके अंदर Red Cross Society will take a leadership, जिसके अंदर रेड क्रॉस सोसाइटी वो एक लीडरशिप का काम करती है, एक लीडर बन के प्लान बनाती है, पॉलिसी बनाती है, जो कि, अ, उनके जो डिफेंस डिपार्टमेंट है उनके साथ वो टाई अप करके उनसे वो चीज़ें करवाती है। और usual function which also include the recruiting and assigning nurse, भर्तियाँ निकालना, नर्सेज को काम कर देना, ट्रेंड करना, नर्सेज को ट्रेन करना और अदर फैसिलिटीज़ को ट्रेन, जैसे आर्मी मैन हो गए, नर्सेज हो गए, डॉक्टर्स हो गए, उनको पर्टिकुलर डिजी-, disaster की कंडीशंस के लिए ट्रेन करना और प्रोग्राम रन करना, राइट, ये सारा एस्टेब्लिशमेंट का काम किसका रहता है, Red Cross Society. So dear students, अभी हमने community, governmental and non governmental resources के अंदर फर्स्ट देखा था community and local governments, second हमने देखा Red Cross Society, right. Red Cross Society है जो कि disaster के लिए भी रोल प्ले करती है। नेक्स्ट है नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस। नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस का मतलब वो है कि इंडिया लेवल पर, नेशनल राष्ट्रीय लेवल पर क्या-क्या ऑर्गेनाइजेशन है। मैं ये बात नहीं कर रहा हूँ कि वो गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है या नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, दोनों तरह की बात कर रहे हैं अपन। तो यहाँ पर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन जो है, government of the India play a supportive रे-, play, uh, supportive role in terms of the supplementation of the final resources of the state. का मतलब ये है कि किसी पर्टिकुलर स्टेट के अंदर disaster आ जाता है तो वहाँ के जो, अ, फाइनल रिसोर्सेज जो हैं उनको, अ, प्रोवाइड कराने का काम ये रहता है, गवर्नमेंट का काम रहता है। At the centre of ministry agriculture nodal industry and coordination with the all activities during the natural disaster. Natural disaster के साथ ये एग्रीकल्चर और मिनिस्ट्री ऑफ कोऑर्डिनेशन के साथ भी ये जुड़ा हुआ रहता है।
नेक्स्ट है, since the health is important part of the disaster management, Directorate of General Health Services जिसको अपन कहते हैं, फुल फॉर्म है इसका, under the Ministry of Health and Family Welfare. Ministry of Health और फैमिली वेलफेयर जो है, जिसके अंदर में ये Directorate of General Health Services जो चीफ रहते, बड़ी पोस्ट रहती है, राइट, उनके साथ मैनेजमेंट करना ये किसका काम रहता है? उनका मतलब उनको कोऑर्डिनेट करना, उनको लीडर लीडिंग करना, विभाग को लीड करना का काम कौन करता है? डीजीएचएस करता है, राइट। तो डियर स्टूडेंट्स, इस ऑल ओवर पैराग्राफ के अंदर मैं आपको ये बता देना चाह रहा हूँ कि नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर गवर्नमेंटल और नॉन गवर्नमेंटल दोनों तरीके के होते हैं। गवर्नमेंट के अंदर क्या होता है कि गवर्नमेंट के अंदर सबसे बड़ा डिपार्टमेंट रहता है वो Ministry of Health and Family Welfare रहता है। अभी जो जैसे कि आप किसी को कॉलिंग करते हैं तो बच्चन साहब बोलते हैं कि कोविड नाइन्टीन, दो गज दूरी, मास्क है ज़रूरी, जो भी चीज़ें बोलते हैं, राइट। और अदर एडवर्टाइजमेंट्स हैं, बैनर्स हैं, पैम्पलेट डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं, मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, ये सारी जो प्लानिंग है वो प्लानिंग करता है कौन? Ministry of Health and Family Welfare. So dear students, यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि ये तो रोल हो गया गवर्नमेंट का, लेकिन नॉन गवर्नमेंटल जो एन जी ओज हैं, राइट, वो भी ट्रस्ट बनाते हैं और मनी फाइनेंशियली जो हेल्प सेलिब्रिटी से और उनसे और अदर डोनर जो भी है उनसे मिलती है, उसका पूरा कंप्लीट प्लान बनाकर वो सैनिटरी डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, मास्किंग करवाएँगे, राइट, और अदर डिफेंस एजेंसी के साथ टाई अप करेंगे और डिफेंस करवाएँगे, इमरजेंसी जो अपना रिलीफ है वो देने के लिए जो भी ट्रस्ट काम करते हैं उनके साथ टाई अप करके काम करेंगे और रिलीफ देंगे किसको? इंडिया के पीपल्स को, इंडिया के पीपल्स को। तो ये हो गया नेशनल लेवल पर, लेकिन क्योंकि ये गवर्नमेंटल नहीं होती, प्राइवेट होती है, तो उनको हम नॉन गवर्नमेंटल, जिसको हम एनजीओ के नाम से जानते हैं। और जो गवर्नमेंटल अथॉरिटी रहती है वो रहती है Ministry of Health and Family Welfares, जो कि सारी चीज़ें प्लान करती है। आगे है नेक्स्ट हेडिंग है अपनी international agencies providing health humanitarian assistance. इसके अंदर क्या होता है कि every country is potential sources of the health humanitarian assistance for the some other disaster striking nation. का मतलब ये है कि हर कंट्री का अपना एक डिपार्टमेंट होता है, बड़ा डिपार्टमेंट होता है disaster को मैनेज करने के लिए। लेकिन जब कंट्री कंट्रीज के बीच में जो नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर जो रहते हैं, जैसे कि for example W H O, यूनिसेफ, यूनेस्को, ये सब चीज़ें क्या हैं? ये हैं इंटरनेशनल एजेंसीज हैं। और इंटरनेशनल एजेंसीज जो हैं वो ग्लोबल लेवल पर, बहुत बड़े लेवल पर सारी दुनिया को बचाने का कह सकते हैं अपन की जिम्मेदारी उनकी रहती है या वो रोल प्ले करते हैं। जैसे कि अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिन्होंने वैक्सीन्स को वेरीफाई करना, वैक्सीन्स को प्रिवेंट करना, उसके बाद अलग अलग कंट्रीज़ में फाइनेंस को, फंड को बजट पास करवाना, राइट, अलग अलग कंट्रीज़ में फाइनेंस बजट को डिस्ट्रीब्यूट करना, ये सब काम किसका रहता है? <clears throat> International agencies का रहता है, जो कि ग्लोबल लेवल पर, वर्ल्ड लेवल पर काम करती हैं। इन एजेंसीज का एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं, जैसे कि ये national office, United Nation Office for the Coordination Humanitarians, इसके जिस मानवता के लिए एक ऑफिस बना है जिसका पूरा शॉर्ट नेम है OCHA, right, United Nation Office for the Coordination of Human Humanitarians Affairs. Humanitarians Affair के लिए एक ऑफिस है जो नेशनल लेवल पर है, यूनाइटेड नेशन के अंदर ये स्थित है, राइट, तो जिसको हम ओका के नाम से जानते हैं। दूसरा है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हम डब्ल्यू एच ओ के नाम से जानते हैं। तीसरा है यूनिसेफ, राइट, यूनिसेफ जो कि एक वर्ल्ड लेवल पर ही एजेंसी है, right, emergency, child emergency fund है ये एक तरह से। इसके बाद है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, प्रोग्राम जिसको डब्ल्यू ई पी के नाम से, डब्ल्यू एफ पी के नाम से जानते हैं। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जिसको हम एफ ए ओ के नाम से जानते हैं। तो ये सब चीज़ें क्या हैं, ये जो एजेंसीज हैं ये इंटरनेशनल लेवल की होती हैं। इको हो गया, यूरोपियन कम्युनिटी ह्यूमैनिटेरियन ऑफिस, इसके बाद है Organisation for the American States OAS, right, इसके बाद है Central of the Coordination of Prevention of Natural Disaster in the Central America Caribbean Disaster Emergency Response Agency, CARE हो गया, केयर राइट हो गया। इसके बाद रेड क्रॉस सोसाइटी हो गई, International Council of the Voluntary Agencies हो गई, और रेड क्रॉस सोसाइटी की एक ये क्रोसेंट सोसाइटी जिसका फुल फॉर्म है International Federation of the Red Cross Society and Red Christian Crescent Society. तो ये सब जो सोसाइटीज़ हैं, जो एजेंसीज हैं, ये सारी जो आपको शॉर्ट फॉर्म्स दिख रही है इसके ऊपर, ये सब इंटरनेशनल लेवल की, राइट, जो कि दो या दो से ज़्यादा देशों के लिए, या अपन कह सकते हैं कि ग्लोबल लेवल पर वर्क करने के लिए ये एजेंसीज सभी कंट्री के कंट्रीब्यूशन से ये एजेंसीज बनती हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, अभी तक हमने ये देखा कि कम्युनिटी लोकल लेवल पर क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है, उसके क्या एग्जाम्पल्स हैं। सेकंड में हमने रेड क्रॉस सोसाइटी देखा, थर्ड में हमने नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस देखे, और फोर्थ में हम देख रहे हैं International organisations. So dear students, आज की हमारे इस क्लास के अंदर हमने ये देखा कि कम्युनिटी, गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंटल रिसोर्सेज क्या-क्या होते हैं, ऑर्गेनाइजेशंस कौन-कौन से हैं जो कि disaster को मैनेज करने के लिए, उससे ग्रसित जो भी विक्टिम पर्सन है उनको रिलीफ देने के लिए वर्क करती है। तो उनको हमने चार पार्ट्स में बांटा था, community and local governments, Red Cross Society, national organisations और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस। नेक्स्ट हम इसी disaster के इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ मिलेंगे और आज की इस क्लास के लिए आपको अटेंडेंस, अटेंडेंस के लिए आपको क्या करना है कि आपको ग्रुप के अंदर रिप्लाई करना है, नाम के साथ रिप्लाई करना है, राइट, नेम, टॉपिक और प्रेजेंट लिख के सेंड करना है। All the best.